जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Houthi rebellion को लेकर अमेरिका के द्वारा एक बड़ी कार्रवाई Red Sea में की गई है, जहां पर अमेरिका ने अब Houthi जो मिलिटेंट्स हैं, टेररिस्ट हैं, उनके शिप को Red Sea में डुबो दिया है। तो पूरी न्यूज़ क्या है उसको हम आज के सेशन में कवर करेंगे और जानेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस क्लास की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Israel हमास का जो युद्ध चल रहा है 7 अक्टूबर 2023 से लेकर अभी तक, उसके चलते Iran के द्वारा जो समर्थित Houthi रिबिलियंस हैं, अटैकर्स हैं जिसको हम कह सकते हैं, ये यमन से आते हैं और इनके द्वारा Red Sea को चोक करना, साथ ही साथ वहां पर किसी भी इंटरनेशनल शिपमेंट्स की मूवमेंट को नहीं होने देने की कार्रवाई लगातार की जा रही है। और एक बार फिर से संडे के दिन इनके द्वारा जो है ये गुस्ताखी, ये कार्रवाई जो है Singapore के शिप पर की गई। Singapore के शिप ने जो है सीधा अमेरिका की नेवी से कांटेक्ट किया और अमेरिकन नेवी वहां पर उनको रेस्क्यू करने पहुंची, जहां पर दोनों के बीच काफी लंबी और काफी भीषण भिड़ंत हुई, जिसमें अमेरिका की नेवी के द्वारा Red Sea में Houthi मिलिटेंट्स के शिप को डुबो दिया गया और साथ ही साथ 10 हौतीस अटैकर्स को जो उसमें मार दिया गया है। ये नेवल बैटल आपकी 3:30 जीएमटी संडे को कंडक्ट हुआ, जहां पर Singapore फ्लैग मैरेक्स हैंगजू जो एक शिप थी, एक कंपनी है, उसी की एक ये शिप है जो कि अपने रूट पर जा रही थी Red Sea से होते हुए, इसको जो है Houthi मिलिटेंट के द्वारा आपका रोका जाता है। उनको कोशिश होती है रोकने की, लेकिन जो आपके शिप वाले थे, जितने भी क्रू मेंबर्स थे, वो सीधा जो है अपने आ, जो आसपास की सिक्योरिटी एजेंसीज है, मेनली अमेरिकन वहाँ पर नेवी सिक्योरिटी एजेंसी मौजूद रहा करती हैं, उनको वो कांटेक्ट करते हैं और इसके बाद जो है naval battle ground Red Sea में आपका स्टार्ट हो जाता है, जहां पर अमेरिका के हेलीकॉप्टर यूएसएस यूएसएस आइज़नहावर और यूएसएस ग्रेवली आपके जो है शिप सिक्योरिटी टीम को ज्वाइन करते हैं और उन अटैकर को जो है खदेड़ने में पूरा भरसक प्रयास निभाते हैं। वहीं पर Houthi के स्पोक्स पर्सन के द्वारा कहा गया है कि the group carried out the attack because the ship's crew refuse to heed warning calls. ये भी कॉल देते हैं कि तुम रुक जाओ, और ये क्या करते हैं, किसी भी शिप को लूट लेते हैं। और अभी क्या हो रहा है कि ये जो Red Sea की जियोपॉलिटिक्स चल रही है जिस प्रकार से, उसमें जो दूसरी कंट्री अगर जो है सीधा सीधा लोहा नहीं ले पाती है तो वो बैकडोर जो है किसी दूसरे देश को परेशान करना चाहती है। मेनली जो Iran है, ये सब कंट्रीज हैं, ये अमेरिका को आपका डिस्टर्ब करना चाहते हैं कि उनको एक लंबा रूट आपका लेना पड़े, जिससे कि उनको वो जो लॉन्ग रूट रहेगा वो कॉस्टली पड़ेगा और ये Red Sea में आपके नहीं आ पाएंगे। और Red Sea में इनका जो प्रभुत्व, इन टाइप जितने ग्रुप्स हैं, अटैकर ग्रुप हैं, उनका प्रभुत्व और भी बढ़ता जाएगा। तो Houthi रिवेलियंस के स्पोक्स पर्सन ने कहा कि हमारे 10 Houthi नेवल पर्सनल अभी या तो मर गए हैं या फिर मिसिंग हैं और उनकी जो बोट है उसको क्रैक डाउन यानी कि सिंक कर दिया गया है अमेरिकन नेवी के द्वारा। अगर आप पूरे रूट को देखोगे तो एक तो आपका Red Sea का इलाका होता है, एक उसके राइट हैंड साइड जो है Africa Cape of Good Hope के थ्रू जो है रास्ता जाता है, यानी कि जो आपका एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि अफ्रीका के एकदम साउथ से, तो अफ्रीका के साउथ से अगर कोई जाएगा नॉर्थ अमेरिका की तरफ तो उनको काफ़ी कॉस्टली पड़ेगा। इसीलिए सब चाहते हैं कि हम स्वेज कैनल Red Sea से होते हुए अपने ट्रांसपोर्टेशन आसानी से कर सकें। अगर मैं आप सभी को Red Sea का नक्शा दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपका यमन और जिबूती के बीच में बब अल मंदेब स्ट्रेट आता है। इसी स्ट्रेट के जब आप अंदर जाओगे तो आपको Red Sea दिखेगा और एकदम लास्ट में जो है ये स्वेज कैनाल आती है। स्वेज कैनाल काफ़ी आपकी नैरो एक रास्ता है जहां पर विश्व का सबसे बड़ा व्यापार होता है और Red Sea से जो है वर्ल्ड का 12% ग्लोबल ट्रेड किया जाता है। तो यमन और Iran ये चाहता है कि इस रूट को हम लॉक कर दें, जिससे कि जो अमेरिकन कंट्रीज हैं या फिर और भी अदर कंट्रीज हैं वो ये शॉर्टर रूट ना ले पाएँ। शॉर्टर रूट से पैसा हम सभी जानते हैं काफ़ी बचता है, तो इसलिए Israel को एक प्रकार से जो है बैकडोर से अटैक करने के लिए, हमास को बैकडोर से आपका और भी शक्तिशाली करने के लिए जितने भी ऐसे देश जो कि समर्थन दे रहे हैं आपके हमास को, वो चाहते हैं कि हम एन केन प्रकारेण जो है ग्लोबल ट्रेड को, ग्लोबल शिपमेंट को आपका प्रभावित कर सकें। वहीं पर इस कंपनी के द्वारा कहा गया है कि इस अटैक में हमारा कोई, कोई भी क्रू मेंबर ना तो घायल हुआ है और सभी जो है सेफ है, और अमेरिका के द्वारा जो है उनके नेवी, उनके क्रू मेंबर्स को आपका बचा लिया गया है। आप सभी जानते हो कि Indian Navy भी अपने थ्री वॉरशिप्स को लेकर जो है अरबियन सी में डिप्लॉयड है, क्योंकि हमारे नेवी के एक शिप पर जो है ड्रोन हमला भी किया गया था, जिसकी अभी प्रीलिमिनरी इंक्वायरी में ये बताया जा रहा है कि हाँ वो एक ड्रोन अटैक था, और उसके आगे की इंक्वायरी हमारे आईबी, नेवी और पुलिस एजेंसीज के द्वारा काफ़ी तेज़ी से की जा रही है। वहीं पर अमेरिका ने कहा है कि फ्रेंच, यूके के जो एफर्ट्स हैं वो भी इसमें आपके आ गए हैं, और जो आपके मैरीटाइम सेफ्टी एंड सिक्योरिटी बिमको के हेड हैं जैकब लारसन, उन्होंने भी सभी फोर्सेस को अपने तरफ से थैंकफुल आपका कहा है, शुक्रिया अदा कहा हुआ है। अब ये देखना होगा कि जियोपॉलिटिकल जो डायमेंशन है उसमें एक देश दूसरे देश को कमज़ोर करने के लिए अलग-अलग आपके प्रयत्न करता है, और मेनली अभी की जो लड़ाई है वो जो है मैरीटाइम सिक्योरिटी से रिलेटेड है। इसलिए भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान कहा करते हैं कि इंडो पैसिफिक रीजन में हमको क्या चाहिए, स्टेबिलिटी चाहिए। वो कैसे आएगा? जब हम जो है सिक्योर उसको करेंगे अपनी नेवीज के द्वारा और चाइना के इन्फ्लुएंस को वहाँ पर रोकेंगे। लेकिन यहाँ पर तो कुछ और ही आपका चल रहा है, जैसे Iran के द्वारा और बहुत सारे ऐसे, जैसे कतर भी हो गया, वो सभी इन सभी हौदीज मिलिटेंट्स को आपका सपोर्ट किया करते हैं, उनको अपने तरफ से पैसे और गन्स, असॉल्ट राइफल आपके प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि अमेरिका को और भी जो फ्रांस, यूके की कंट्रीज़ हैं उनको जो है हम थ्रेट प्रोवाइड कर सकें और वो जल्द से जल्द जो है Israel और हमास का जो युद्ध है उसमें सीज फायर ला जा सके। उनके युद्ध को भी चलते हुए एक काफ़ी बड़ी न्यूज़ आ रही है, जैसे कि अब जो आपके गजा वाले मिलिटेंट्स हैं उन्होंने कहा है कि हम एक महीने का सीज फायर करते हैं के लिए तैयार हैं, साथ ही साथ हम जितने भी हमारे पास आपके नागरिक हैं उनको हम छोड़ेंगे। तो ये भी एक बड़ा कदम उनके द्वारा आया है। तो अब देखना होगा कि Red Sea में किस प्रकार से आपकी स्थिरता आती है और अमेरिका, यूके, फ्रांस जैसी देश जो है इससे कैसे निपटते हैं। आप सभी defence aspirant SSBCrackExams के इंटरव्यू और रिटन कोर्सेज में एनरोल होकर अपने आने वाले एग्जाम की तैयारी जरूर करें और वॉर रिटन कोड का यूज़ कर लें। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।